की बिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय को मैं लेके आई हूँ। देखिए, अब हिंदी साहित्य की किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, चाहे UPSC, UPPSC, UPHESC, Tgt, Pgt, किसी भी चीज़ की, Kvs, Tgt और Pgt की, तो किसी भी चीज़ की आप तैयारी कर रहे हैं हिंदी साहित्य से संबंधित, तो आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही बेहतरीन है। तो देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के कथन एक ऐसा टॉपिक है जो हर परीक्षा में पूछा जाता है। तो आज के विषय में मैं आप सभी को अब तक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के जो भी कथन परीक्षा में पूछे गए हैं उन प्रश्नों का संकलन आप सभी के लिए लेके आई हूँ। तो वीडियो को ज़रूर देखिएगा क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि कहते हैं प्रीवियस ईयर के जो भी प्रश्न होते हैं वो रिपीट होते हैं। तो ऐसे में ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ वो सारे कथन हैं जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं। तो पहला है हिंदी साहित्य का इतिहास से इतिवृत्त और आलोचना का समवेत रूप होने से वह इतिहास आज भी प्रकाश स्तंभ बना हुआ है। ये कथन आया था। दूसरा है, जैसे पुराना चावल ही बड़े आदमियों के खाने के योग्य समझा जाता है, वैसे ही अपने समय से कुछ पुरानी पड़ी हुई परंपरा के गौरव से युक्त भाषा ही पुस्तक रचने वालों की व्यवहार योग्य समझी जाती थी। और ये प्रश्न पूछा गया था कि हिंदी साहित्य के कौन से प्रकरण से लिया गया है, तो हिंदी साहित्य का इतिहास प्रकरण चार से ये कथन लिया गया है। अगला है, साहित्य जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब है। ये कथन कई बार आया हुआ है। अब आदिकाल से जो जो कथन पूछे गए हैं वो हैं, उनकी रचनाओं का जीवन की स्वाभाविक सारणियों, अनुभूतियों और दशाओं से कोई संबंध नहीं है, वे सांप्रदायिक शिक्षा मात्र है, अतः शुद्ध साहित्य की कोटि में नहीं आ सकती है। ये उन्होंने सिद्धों और योगियों की रचनाओं के संबंध में कहा है। अगला कथन है, विद्यापति को कृष्ण भक्तों की परंपरा में नहीं समझना चाहिए। अगला है, इस संबंध में इसके अतिरिक्त और कुछ कहने की जगह नहीं कि यह पूरा ग्रंथ वास्तव में जाली है। तो ये कथन उन्होंने पृथ्वीराज रासो के विषय में कहा है। अगला है, इस ग्रंथ में श्रृंगार की ही प्रधानता है, वीर रस का किंचित आभास मात्र है। तो ये कथन उन्होंने बीसल देव रासो के विषय में कहा है। अगला है, वे सांप्रदायिक शिक्षा मात्र हैं, अतः शुद्ध साहित्य की कोटि में नहीं आ सकती। तो ये कथन उन्होंने सिद्धों नाथों और योगियों की रचनाओं के विषय में कहा है।
अगला कथन है, भाषा की कसौटी पर यदि ग्रंथ को कसते हैं तो और भी निराश होना पड़ता है, क्योंकि वह बिल्कुल बेठिकाने हैं, उसमें व्याकरण आदि की कोई व्यवस्था नहीं है। तो ये उन्होंने पृथ्वीराज रासो रासो के विषय में कहा है। अगला कथन है, आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल बहुत सस्ते हो गए हैं, उन्हें चढ़ाकर जैसे कुछ लोगों ने गीत गोविंद के पदों को आध्यात्मिक संकेत बताया है, वैसे ही विद्यापति के इन पदों को भी। तो ये प्रश्न दो दो तरीकों से हुआ था। एक बारी में यहाँ से यहाँ तक ही दिया गया था और लिखा था कि ये कथन किसका है और किसके लिए कहा गया है। तो ये विद्यापति के विषय में शुक्ल जी ने कहा है। अगला है, पहले जैसे गाथा या गाहा कहने से प्रकृत का बोध होता था, वैसे ही पीछे दोहा या दूहा कहने से अपभ्रंश या लोक प्रचलित काव्य भाषा का बोध होने लगा। अगला है, प्रकृति की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से ही हिंदी साहित्य का आविर्भाव माना जाता है। उन दिनों जैसे गाथा कहने से प्रकृति का बोध होता था, वैसे ही दोहा या दूहा कहने से अपभ्रंश या प्रचलित काव्य भाषा का पद्य समझा जाता था। तो देखिए, ये सारे कथन प्रीवियस ईयर के पेपर में आए हुए हैं, उन प्रश्नों का संकलन है। तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपको इसी तरीके के कंटेंट जो है अपने चैनल पे उपलब्ध कराती हूँ। अगला है, सिद्धों और योगियों की रचनाओं का जीवन की स्वाभाविक अनुभूतियों और दशाओं से कोई संबंध नहीं है, अतः शुद्ध साहित्य के अंतर्गत नहीं आती। अगला है, अपभ्रंश के जो नमूने हमें पद्यों में मिलते हैं वे उसे काव्य भाषा के हैं जो पुरानेपन के कारण बोलने की भाषा से कुछ अलग बहुत दिनों तक आदि काल के अंत क्या उसके कुछ पीछे तक पोथियों में ही चलती रही। ये आदिकाल से संबंधित कथन थे। अब भक्ति काल में कौन-कौन से कथन जो है पूछे गए थे? धर्म का प्रवाह कर्म, ज्ञान और भक्ति इन तीनों धाराओं में चलता है। अगला कथन है, इनकी उक्तियां ऐसी लुभावनी हुई कि बिहारी आदि परवर्ती कवि भी उनसे उनमें से बहुतों का अपहरण करने का लोभ ना रोक सके। तो ये उन्होंने रहीम के विषय में कहा है। अगला कथन है, तुलसी के वचनों तुलसी के वचनों के समान रहीम के वचन भी हिंदी भाषी भूभाग में सर्वसाधारण के मुंह पर रहते हैं। अगला कथन है, हिंदी का भक्ति काल बाहरी आक्रमण की प्रतिक्रिया है। अगला है, कबीर में जो रहस्यवाद पाया जाता है वह अधिकतर सूफियों के प्रभाव का कारण है। अगला कथन है, कबीर के निर्गुण पंथ का आधार भारतीय वेदांत और सूफियों का प्रेम तत्व है।
अगला है, तात्विक दृष्टि से ना तो हम इन्हें यानी कि कबीर को पूरे अद्वैतवादी कह सकते हैं और ना एकेश्वरवादी। अगला है, भाषा बहुत परिष्कृत और परिमार्जित ना होने पर भी कमी कबीर की उक्तियों में कहीं कहीं विलक्षण प्रभाव और चमत्कार है। प्रतिभा उनमें प्रखर थी, इसमें संदेह नहीं। अगला है, इसमें कोई संदेह नहीं कि कबीर को राम नाम रामानंद जी से प्राप्त हुआ, पर आगे चलकर कबीर के राम रामानंद के राम से भिन्न हो गए। आगे के कथन देखते हैं। इसमें कोई संदेह नहीं कि कबीर ने ठीक मौके पर जनता के उस बड़े भाग को संभाला जो नाथपंथियों के प्रेम प्रभाव से प्रेम भाव और भक्ति रस से शून्य और शुष्क पड़ता जा रहा था। अगला कथन है, उन्होंने सामान्य हृदय तत्व की सृष्टि व्यापनी भावना द्वारा मनुष्य और पशु पक्षी सबको एक जीवन सूत्रबद्ध देखा है। तो ये कथन उन्होंने जायसी के विषय में कहा है। तो प्रश्न जो है दोनों तरीकों से पूछ सकते हैं। एक प्रश्न आता है आपका कि ये किसने कहा है और दूसरा जो आता है कि ये किसके विषय में कहा गया है। तो प्रश्न जो है ये भी आया हुआ है कि किसके विषय में कहा गया है। अगला है, उन्होंने रचना नैपुण्य का भद्दा कहीं नहीं किया है और ना शब्द चमत्कार आदि के खेलवाड़ों में वे फंसे हैं। उनकी सी भाषा की साफ सफाई और किसी कवि में नहीं। तो ये उन्होंने किसके विषय में कहा है? तुलसीदास के विषय में। अगला है, भक्ति रस का परिपाक जैसा विनय पत्रिका में देखा जाता है वैसा अन्यंत्र नहीं। अगला कथन है, प्रेम और श्रृंगार का ऐसा वर्णन जो बिना लज्जा और संकोच के सबके सामने पढ़ा जा सके, गोस्वामी तुलसीदास जी का ही है। अगला है, सुरसागर किसी चली आती हुई गीत काव्य परंपरा का भले ही वह मौखिक हो विकास प्रतीत होता है। अगला है, सूरदास का प्रेम पक्ष लोक से न्यारा है। अगला है, इसमें सगुणोपासना का निरूपण बड़े ही मार्मिक ढंग से हृदय की अनुभूति के आधार पर तर्क पद्धति पर नहीं किया गया है। अगला है, केवल प्रेम लक्षणा भक्ति का आधार ग्रहण करने के कारण कृष्ण भक्ति शाखा में अश्लील विलासिता की प्रवृत्ति जागृत हुई। अगला कथन है, भ्रमर गीत सुरसागर के भीतर का एक सार तत्व है। अगला कथन है, वात्सल्य और श्रृंगार के क्षेत्रों का जितना अधिक उद्घाटन सूर्य ने अपनी बंद आंखों से किया है उतना किसी अन्य कवि ने नहीं। इन क्षेत्र, यहाँ सूर्य नहीं, यहाँ सूर है।
यानी सूरदास, किसी अन्य कवि ने नहीं। इन क्षेत्रों का वे कोना कोना झांक आए हैं। अगला है, अष्टछाप में सूरदास के पीछे इन्हीं का नाम लेना पड़ता है। इनकी रचना भी बड़ी सरस और मधुर है। इनके संबंध में यह कहावत प्रसिद्ध है, और कवि गड़िया नंददास जड़िया। अगला है, यह सूचित करने की आवश्यकता नहीं कि ना तो सूर का अवधि पर अधिकार था और ना जायसी का ब्रजभाषा पर। अगला कथन है, सूर सागर में जगह जगह दृष्टिकूट वाले पद मिलते हैं। यह भी विद्यापति का अनुकरण है। अगला है, राधा कृष्ण के प्रेम को लेकर कृष्ण भक्ति की जो काव्यधारा चली उसमें लीला पक्ष अर्थात बाह्यार्थ विधान की प्रधानता रही है। तो ये भक्ति काल से आए हुए हैं, सबसे ज़्यादा जो है कथन भक्ति काल से आए हुए हैं। अब जो है रीतिकाल के कौन कौन से कथन आए हुए हैं इस पर चर्चा करते हैं। बिहारी का गागर में सागर भरने का जो गुण इतना प्रसिद्ध है वह बहुत कुछ रूढ़ी की स्थापना से ही संभव हुआ है। अगला है, ब्रजभाषा में श्रृंगारी कवियों की परंपरा में इन्हें अंतिम प्रसिद्ध कवि समझना चाहिए। तो ये उन्होंने द्विजदेव के बारे में कहा है। अगला है, इसका एक एक दोहा हिंदी साहित्य में एक रत्न माना जाता है। तो ये उन्होंने बिहारी सतसई के विषय में कहा है। अगला है, प्रेम की पीड़ या इश्क का दर्द इनके एक एक काव्य में, एक एक वाक्य में भरा पाया जाता है। तो ये उन्होंने आलम के विषय में कहा है। अगला है, इनका सा अर्थ सौष्ठव और नवोन्मेष विरले ही कवियों में मिलता है। रीति काल के कवियों में ये बड़े ही प्रगल्भ और प्रतिभा संपन्न कवि थे। तो ये उन्होंने देव के विषय में कहा है। अगला कथन है, मती राम जी रसराज के समान पद्माकर जी का काव्य रसिकों और अभ्यासियों दोनों का कंठहार रहा है। वास्तव में यह श्रृंगार रस का सार ग्रंथ सा प्रतीत होता है। तो ये उन्होंने पद्माकर जी की रचना जगत विनोद के विषय में कहा है। अगला है, हिंदी में रीति ग्रंथों की अविरल और अखंडित परंपरा का प्रवाह केशव की कवि प्रिया के प्रायः पचास वर्ष पीछे चला और वह भी एक भिन्न आदर्श को लेकर। अगला है, केशव कठिन काव्य का प्रेत है। अगला है, केशवदास को कवि हृदय नहीं मिला था। उनमें वह सहृदयता और भावुकता न थी जो एक कवि में होनी चाहिए। विश्व संस्कृत साहित्य से सामग्री लेकर अपने साहित्य और रचना कौशल की धाक जमाना चाहते थे।
अगला है, ये हिंदी के प्रधान आचार्यों में माने जाते हैं और इनका मूल, इनका भाषा भूषण अलंकार ग्रंथ एक बहुत ही प्रचलित पाठ्य ग्रंथ रहा है। तो ये उन्होंने महाराज जसवंत सिंह के बारे में कहा है। अगला है, यह निसंकोच कहा जा सकता है कि भाषा पर जैसा अचूक अधिकार इनका था वैसा और किसी कवि कवि का नहीं। तो ये उन्होंने घनानंद के विषय में कहा है। अगला है, ये ब्रजभाषा के मतीराम जैसे कवियों के समकक्ष है और कहीं कहीं तो भाषा और भाव के माधुर्य में पद्माकर तक से टक्कर लेते हैं। तो ये उन्होंने बेनी प्रवीण के बारे में कहा है। अगला है, इनकी सी विशुद्ध सरस और शक्तिशालिनी ब्रजभाषा लिखने में और कोई कवि समर्थ नहीं हुआ है। विशुद्धता के साथ प्रौढ़ता और माधुर्य भी अपूर्व हुआ। ये वियोग श्रृंगार के प्रधान मुक्तक कवि हैं। तो ये उन्होंने घनानंद के विषय में कहा है। अगला है, इससे इस काल को रस के विचार से कोई श्रृंगार काल कहे तो कह सकता है। तो ये उन्होंने रीति काल के विषय में कहा है। अगला है, प्रेम मार्ग का ऐसा प्रवीण और धीर पथिक परवाना तथा जबादानी का ऐसा दावा रखने वाला ब्रज भाषा का दूसरा कवि नहीं हुआ है। तो ये उन्होंने घनानंद के विषय में कहा है। अगला है, जिस कवि में कल्पना की समाहार शक्ति के साथ भाषा की समास शक्ति जितनी अधिक होगी उतनी ही वह मुक्तक की रचना में सफल होगा। यह क्षमता बिहारी में पूर्ण रूप से वर्तमान थी। अगला कथन है, किसी कवि का यश उसकी रचनाओं के परिमाण के हिसाब से नहीं होता बल्कि गुण के हिसाब से होता है। तो ये उन्होंने बिहारी के विषय में कही है। अगला है, उनकी विरह ताप की अत्युक्तियों के में दूर की सूझ, नाजुक ख्याली, बहुत कुछ फारसी की शैली है। तो ये उन्होंने बिहारी के विषय में कहा है। अगला है, रीति ग्रंथ, हिंदी रीति ग्रंथों की परंपरा चिंतामणि त्रिपाठी से चली, अतः रीति काल का आरंभ उन्हीं से ही मानना चाहिए। तो देखिए, ये प्रश्न भी अधिकतर पूछा जाता है कि रीति काल का प्रारंभ आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने किससे माना है या चिंतामणि को किसने रीतिकाल का प्रारंभकर्ता माना है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। अगला है, बिहारी की भाषा चलती होने पर भी साहित्यिक है। अगला कथन है, यदि प्रबंध काव्य एक विस्तृत वनस्थली है, ये तो बहुत बारी आया हुआ है, तो मुक्तक एक चुना हुआ गुलदस्ता, तो ये उन्होंने बिहारी के विषय में कहा है। अगला है, ऋतु वर्णन तो इनके ऐसा और किसी श्रृंगारी कवि ने नहीं किया है, तो ये उन्होंने सेनापति के विषय में कहा है। अगला है, कविता उनकी श्रृंगारी है पर प्रेम की उच्च भूमि पर नहीं पहुंचती, नीचे ही रह जाती है। तो ये उन्होंने बिहारी की कविता के विषय में कहा है। तो ये रीतिकाल के कथन थे जो परीक्षा में आ चुके हैं। अब चर्चा करते हैं आधुनिक काल में जो भी कथन परीक्षा में पूछे गए हैं। भारतेंदु जी जिस प्रकार वर्तमान गद्य भाषा के स्वरूप प्रतिष्ठापक थे, उसी प्रकार वर्तमान साहित्य परंपरा के प्रवर्तक। अगला है, वे पूर्वीपन की परवाह न करके अपने बैसवारे की ग्राम्य कहावतें और शब्द भी बेधड़क रख दिया करते थे। तो ये उन्होंने प्रताप नारायण मिश्र जी के विषय में कहा है। अगला है, हिंदी साहित्य पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी का सदा ऋणी रहेगा। व्याकरण की शुद्धता और भाषा की सफ़ाई के प्रवर्तक द्विवेदी जी ही थे। अगला कथन है, गुप्त जी वास्तव में सामंजस्यवादी कवि हैं, प्रतिक्रिया का प्रदर्शन करने वाले अथवा मध्य में डूबने वाले कवि नहीं। तो ये उन्होंने मैथिली शरण गुप्त के विषय में कहा है। अगला है, छायावाद बड़ी सहृदयता के साथ प्रभाव समय पर ही विशेष लक्ष्य रखकर चला है। अगला कथन है, छायावाद शब्द का प्रयोग दो अर्थों में समझना चाहिए, पहला रहस्यवाद के अर्थ में तथा दूसरा काव्य शैली या पद्धति विशेष के व्यापक अर्थ में। अगला कथन है, निराला जी पर बंग भाषा की काव्य शैली का प्रभाव समास में गुम्फित पद वल्लरी, क्रियापद के लोप आदि में स्पष्ट झलकता है। लाक्षणिक वैलक्षण लाने की प्रवृत्ति इनमें उतनी नहीं पाई जाती जितनी प्रसाद और पंत में। नाटक के विषय में इनका कथन है, विलक्षण बात यह है कि आधुनिक गद्य साहित्य की परंपरा का प्रवर्तन नाटक से हुआ। अब कथनों की चर्चा करते हैं, निबंध और आलोचना से कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए हैं। पंडित प्रताप नारायण मिश्र और बालकृष्ण भट्ट ने हिंदी सा, गद्य साहित्य में वही काम किया है जो अंग्रेजी गद्य साहित्य में एडिसन और स्टील ने किया। अगला है, व्यक्ति तो विशेष ही रहता है पर प्रतिष्ठा उसमें ऐसे सामान्य धर्म की रहती है जिसके साक्षात्कार से सब श्रोताओं या पाठकों के मन में एक ही भाव का उदय थोड़ा या बहुत होता है। अगला है, वैर क्रोध का अचार या मुरब्बा है। अगला है, अनुभूति के द्वंद्व ही से प्राणी के जीवन का आरंभ होता है। उच्च प्राणी मनुष्य भी केवल एक जोड़ी अनुभूति लेकर इस संसार में आता है। तो ये उन्होंने भाव या मनोविकार निबंध से कहा है। अगला है, यदि प्रेम स्वप्न है तो श्रद्धा जागरण है। अगला है, धर्म की रसात्मक अनुभूति का नाम भक्ति है। अगला कथन है, समस्त मानव जाति के प्रवर्तक भाव या मनोविकार ही होते हैं। अगला है, कविता ही हृदय को प्रकृत दशा में लाती है और जगत के बीच क्रमशः उसका अधिकाधिक प्रसार करती हुई उसे मनुष्यत्व की उच्च भूमि पर ले जाती है।
अगला कथन है, हृदय की मुक्ति साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती आई है उसे कविता कहते हैं। तो यहाँ पे ये प्रश्न जो है इस प्रकार से हुआ था कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हृदय की मुक्ति साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती आई है उसे डैश कहते हैं। तो ये शब्द आपको खुद भरना था कि कविता कहते हैं। तो प्रश्न यहाँ इस प्रकार से भी आते हैं। अगला है, हम मूर्ख बलहीन और आलसी हो गए हैं, हमारा धन विदेश चला जाता है, रुपए का डेढ़ पाव घी बिकता है, स्त्री शिक्षा का अभाव है। तो ये उनके निबंध कविता क्या है से लिया गया है। अगला है, किसी वस्तु के प्रत्यक्ष ज्ञान या भावना से हमारे अपने सत्ता की क्रोध का जितना ही अधिक तिरोभाव और हमारे मन की उस वस्तु के रूप में जितनी ही पूर्ण परिणति होगी उतनी ही बड़ी हुई हमारी सौंदर्य की अनुभूति कही जाएगी। अगला कथन है, इसमें कोई संदेह नहीं कि कबीर को राम नाम रामानंद से प्राप्त हुआ, पर आगे चलकर कबीर के राम रामानंद से भिन्न हो गए। अगला है, जिस प्रकार आत्मा की मुक्त अवस्था ज्ञान दशा कहलाती है, उसी प्रकार हृदय की मुक्त अवस्था रस दशा कहलाती है। हृदय की मुक्ति की साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती आई है उसे कविता कहते हैं। अगला है, आधुनिक काल में गद्य का विकास सबसे प्रारंभ प्रधान साहित्यिक घटना है। अब देखिए कुछ प्रश्न जो है अभी हिमाचल प्रदेश असिस्टेंट प्रोफेसर का हुआ था, जिसमें हिंदी विषय से इतने कथन आए हुए थे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी से संबंधित। तो देखिए कितना इम्पोर्टेंट है इनको पढ़ना। देखिए इतने पांच प्रश्न जो है उन्हीं के कथनों से संबंधित थे, तो चलिए उन कथनों को भी देख लेते हैं। तो मीराबाई की उपासना माधुर्य भाव की थी, अर्थात वे अपने इष्ट देव कृष्ण की भावना प्रियतम या पति के रूप में करती थी। अगला है, धर्म का प्रवाह कर्म, ज्ञान और भक्ति इन तीनों धाराओं में रहता है। इन तीनों के सामंजस्य में धर्म अपनी पूर्ण सजीव दशा में रहता है। अगला कथन है, नूर मोहम्मद फारसी के अच्छे आलिम थे और इनका हिंदी काव्य भाषा का भी ज्ञान सब सूफी कवियों से अधिक था। अगला है, बिहारी ने इस सतसई के अतिरिक्त और कोई ग्रंथ नहीं लिखा, यही एक ग्रंथ उनकी इतनी बड़ी कीर्ति का आधार है। यह बात साहित्य के क्षेत्र में के इस तथ्य की घोषणा कर रहा है कि किसी कवि का यश उसकी रचनाओं के परिमाण के हिसाब से नहीं होता, बल्कि गुण के हिसाब से होता है। अगला है, कविता में कही गई बात चित्र रूप में हमारे सामने आनी चाहिए। तो चलिए ये थे सारे प्रश्न जो अब तक की परीक्षा में पूछे गए थे, चाहे वो Tgt की परीक्षा हो, Pgt की परीक्षा हो, Kvs की परीक्षा हो, डीएसएसबी की परीक्षा हो, ugc net की परीक्षा हो, तो जितनी भी ये परीक्षाएं हुई हैं अभी तक में उन सभी में जो प्रश्न आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के कथनों से संबंधित थे, उन्हीं प्रश्नों को लेने का यहाँ प्रयास किया गया है। तो आप सभी को ये प्रश्न कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। किसी टॉपिक पे आपको कोई समस्या लगती हो तो वह भी कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।